Corona संक्रमण के कारण रेलवे को कई क्षेत्रों में भारी नुकसान झेलना पड़ रहा है। इनमें प्लेटफॉर्म टिकट भी शामिल है। इस सुविधा को 23 मार्च से लगे लॉकडाउन से बंद रखा गया था और सात महीनों बाद भी इसके दोबारा शुरू होने के आसार नहीं नजर आ रहे हैं, जिसके चलते मध्य रेल नागपुर को भारी नुकसान झेलना पड़ रहा है।
दो महीने के ऐतिहासिक लॉकडाउन के बाद अनलॉक प्रक्रिया में श्रमिक एक्सप्रेस से शुरू करके रेलवे दोबारा अपनी व्यवस्था को पटरी पर लाने की जद्दोजहद कर रहा है, लेकिन यात्रियों की घटती संख्या में माथे पर बल लाकर रखे हैं। अब तक 700 से अधिक स्पेशल ट्रेनें शुरू की गई है, लेकिन इनमें से आधी ट्रेनों में ही यात्री की संख्या अधिक मिल रही है। दूसरी तरफ केवल कंफर्म टिकटधारी यात्री को ही प्लेटफॉर्म परिसर में प्रवेश करने के नए नियम के चलते रेलवे को प्लेटफॉर्म टिकट जैसे आय के स्रोत को भी बंद रखना पड़ रहा है। नागपुर स्टेशन देश के प्रमुख स्टेशनों में शामिल है। कोरोना काल से पहले यहाँ से प्रतिदिन तीस हजार से अधिक यात्रियों की आवाजाही रहती थी। ऐसे में प्लेटफॉर्म टिकटों की बिक्री भी काफी होती थी। वर्ष 2019 में अठारह लाख उन्नबे हजार प्लेटफॉर्म टिकटों की बिक्री हुई थी। इससे मंडल प्रबंधन को एक करोड़ अट्ठासी लाख निन्यानवे हजार रुपयों की आय हुई थी। यानी पहले प्रति माह करीब डेढ़ लाख टिकटें बिकती थी, मतलब औसतन पंद्रह लाख रुपए की आय प्रति माह तय थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तेईस मार्च से बंद हुई इस सेवा से अभी तक सात महीनों में करीब एक करोड़ का नुकसान हो चुका है। रेलवे द्वारा प्लेटफॉर्म टिकट पर दस रुपयों की दर तय की गई है, जो पूरे देश में लागू है। हालांकि मुंबई में इसके लिए विशेष तौर पर पचास रुपए वसूले जा रहे हैं। रेलवे ने कहा है कि इतनी अधिक दर में प्लेटफॉर्म टिकट बेचने का मुख्य कारण है स्टेशन परिसर में लोगों की भीड़ को कम करना, ताकि कोरोना प्रसार से बचाव हो सके। रेलवे का यह कदम असर भी दिखा रहा है। पचास रुपए प्रति टिकट दर होने से अब यात्री के साथ आने वाले लोग स्टेशन परिसर में प्रवेश से बच रहे हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ दिशा हटवार, INBCN news, nagpur.